हेलो दोस्तों, एक बार दोबारा से आप सभी का स्वागत करता हूं आपके अपने चैनल पर। चैनल को लाइक, शेयर, सब्सक्राइब करने के दिल से बहुत बहुत धन्यवाद। दोस्तों बात करते हैं future retail limited latest share price chart, right. Chart के अकॉर्डिंग स्टॉक हमें कैसा लग रहा है and future retail latest news and future retail में हमें क्या करना चाहिए, हम इसके ऊपर थोड़ा चर्चा कर लेते हैं। दोस्तों इसके बाद छोटा सा आपको एक कहानी बता देता हूँ। कहानी दोस्तों इसमें ये चल रही है कि amazon और reliance के बीच में मतभेद हो चुका है, मतलब कि reliance ने अपनी नाक घुसेड़ी है इस स्टॉक में, ठीक है। क्योंकि मैं भी आपको न्यूज़ दिखाऊंगा कि बेसिकली न्यूज़ क्या है, का आरंभ कहाँ से हुआ था, कि क्या लड़ाई चल रही है, क्या हो रहा है, ठीक है। तो मेरे हिसाब से भाई स्टॉक में अगर आपके पास कुछ भी है इसमें माल, मुझे पता है काफ़ी लोग इसमें ऊपर ही लेवल्स में फंसे पड़े, ऊपर ही मतलब 400 के लेवल पे, 300 के लेवल पे, 200 के लेवल जैसे आपको चार्ट दिख रहा है। तो मेरे हिसाब से अगर आपने स्टॉक को होल्ड करा हुआ है तो भाई अगर ये स्टॉक स्ट्रिक्टली एक STOPLOSS मेंटेन कर लेना स्टॉक में, क्योंकि अगर ये स्टॉक उस प्राइस के नीचे चले जाता है तो मेरा मानना है कि स्टॉक में बहुत बुरी तरह ये पिट सकता है और काफ़ी नीचे के लेवल आ सकते हैं। उसके रीजन दोस्तों ये हो सकते हैं, पहला चार्ट बहुत वीक पड़ चुका है, दूसरा न्यूज़ इसके फेवर में नहीं चल रही है, तीसरा आ, दोस्तों इसके जो प्रॉफिट है वो लगातार जब से लॉकडाउन हुआ है प्रॉफिट में डिक्रीज आ रहा है, मतलब एक घाटे में कंपनी जा रही है। तो इसी वजह से मैं कह रहा हूँ डेफिनेटली स्टॉक को अगर आपके पास है तो अपना एक STOPLOSS स्ट्रिक्टली मेंटेन करना, जो भी आपको बतलाऊंगा। अगर स्टॉक उसके नीचे कैसे भी चले जाता है, स्लिप हो जाता है, तो आप प्लीज़ इससे निकल जाना, क्योंकि दोस्तों reliance और amazon के पास तो बहुत पैसा है, ठीक है, वो दूसरे बिजनेस से उस पैसे को रिकवर कर लेंगे, ठीक है, लेकिन आप शायद ना कर पाओ, इसलिए इसमें STOPLOSS लगा लेना, ठीक है भाई। तो अब सबसे पहले बात करते हैं कि स्टॉक में चल क्या रहा है और इसकी न्यूज़ क्या है और स्टॉक करती क्या है, पहले एक बार वो देख लेते हैं। तो दोस्तों देख सकते हैं FUTURE RETAIL मैंने खोल रखा है, आपको पता होगा, ठीक है। थोड़ा इसके बारे में बता देता हूँ, मार्केट कैप क्या है, करंट प्राइस क्या चल रहा है, हाई लो क्या है, एक बार वो देख लेते हैं। मार्केट कैप दोस्तों आप देख सकते हो चार हज़ार करोड़ के आसपास का मार्केट कैप है, करंट प्राइस चल रहा है सेवेंटी फोर के आसपास, ठीक है। और हाई लो अगर आप देखोगे तो थ्री एटी थ्री और सिक्सटी का हाई लो है, मतलब स्टॉक अपने ऑल टाइम लो के आसपास ट्रेड कर रहा है, ठीक है। डिविडेंड कंपनी नहीं देती है, इतना खास नहीं है डिविडेंड, ठीक है। और रिटर्न ऑन इक्विटी भी आप देख सकते हो काफ़ी कम है, टू परसेंट के आसपास है, काफ़ी कम है मतलब, ठीक है। ये तो हुआ इसके बारे में। अब थोड़ा और जान लेते हैं स्टॉक के बारे में। तो दोस्तों स्टॉक में भी एक सेकेंड है। और दोस्तों आपको पता है कि कंपनी का जो मेन है बिग बाज़ार, आपने सुना होगा, ठीक है, इसका ही FUTURE RETAIL के अंदर ही आता है बिग बाज़ार, ठीक है। तो मतलब कंपनी के पास एक अच्छा खासा ब्रांड भी है, बट क्या है ना दोस्तों कि अब जो न्यूज़ चलती है, न्यूज़ की वजह से स्टॉक की लग जाती है लंका, और साथ में कंपनी अच्छे मार्जिन और प्रॉफिट शो नहीं कर पाती बुक्स में कभी-कभी, उसके वजह से स्टॉक की लंका लगने स्टार्ट हो जाती है। तो आपको पहले मैं न्यूज़ दिखा देता हूँ कि न्यूज़ क्या है इसकी, उससे आपको आसानी होगी इसको स्टॉक के बारे में समझने में।
तो दोस्तों आप देख सकते हो आ, इसमें जो इनके किशोर बियानी जी है, इनको सेबी ने एक साल के लिए कैपिटल मार्केट से बैन कर दिया है, ठीक है, क्योंकि इन, इनका कुछ इनसाइडर ट्रेडिंग का पंगा आया है, इसी वजह से इनको और इनके कुछ साथियों को बैन कर दिया गया है कैपिटल मार्केट से। पहली बात तो ये इस पर खबर है, तगड़ी खबर। और दूसरी दोस्तों खबर इसमें ये चल रही है कि amazon और reliance के बीच अब लड़ाई चल रही है, ठीक है। अब वो खबर क्या है मैं आपको दिखाया तो अंदर की जो हाईलाइट्स पॉइंट्स है मैं आपको दिखा देता हूँ, ठीक है। ये डील आप देख सकते हो FUTURE RETAIL की, ठीक है। अब मैं आपको मैं दिखाता हूँ उसके अंदर की खबर क्या है वो। तो ये मैंने आर्टिकल का कुछ हाईलाइट्स पॉइंट्स कर रखे हैं, आप खुद देख सकते हो कि अगस्त दो हज़ार उन्नीस के आसपास देख सकते हो इसमें क्या लिखा हुआ है। इसमें क्लियर लिखा है कि amazon ने अगस्त दो हज़ार उन्नीस के आसपास इनकी FUTURE RETAIL की एक, आप बोल सकते हो कि एक कंपनी है या फर्म है, उसको खरीदने की इन्होंने प्रपोजल रखा था, ठीक है, वो भी तीन और दस सालों के लिए, ठीक है। और मेरे ख्याल से एग्री भी हो गए थे इनके टर्म्स में। और लेकिन कहानी अब यहाँ पर कहानी में ट्विस्ट अब आता है जब reliance, ठीक है, हमारे मोटा भाई साहब इसमें एंट्री करते हैं। इसमें एंट्री कैसे करते हैं दोस्तों, इन्होंने क्या करा, ये जो आपके FUTURE RETAIL थे इन्होंने आपके reliance से भी डील कर दी। तो जो amazon ने कांटेक्ट किया था FUTURE RETAIL से, तो आप, आप ना किसी के साथ डील नहीं कर सकती हो। तो मतलब in short future retail, retail थी, उसने वॉलेट किया है कॉन्ट्रैक्ट, ठीक है, जो amazon के साथ किया गया था। तो वॉयलेशन ऑफ द कॉन्ट्रैक्ट, इसी वजह से amazon और reliance के बीच में ये जंग छिड़ रही है। वो जो केस है वो हाई कोर्ट में जा चुका है। अब इसकी बार बार डेट में डेट लग रही है, कब सॉल्यूशन निकलेगा हमें भी नहीं पता, आपको भी नहीं पता। अब रोज़ हम आपको एक डेट मिल जाती है कि इस डेट में इसका सॉल्यूशन आने वाला है। इस चक्कर में अब FUTURE RETAIL बेचारा पिस रहा है, ठीक है, amazon reliance के चक्कर में। गलती तो FUTURE RETAIL नहीं करी है, मुझे पता है, लेकिन अब इस चक्कर में जो स्टॉक के जो आप बोल सकते हो शेयर होल्डर है, उस चक्कर में बेचारे वो फंस रहे हैं और पिस रहे हैं, क्योंकि लगातार स्टॉक एक डाउन ट्रेंड में जा रहा है इस वजह से, क्योंकि आपको पता है स्टॉक ने काफ़ी लंबे लोअर सर्किट लगाए हैं, ठीक है। तो भाई अब आपको क्या करना है स्टॉक में, तो देखो भाई न्यूज़ तो उसके फेवर में नहीं है बिल्कुल भी, आपको पता है में जाता है। ज़्यादातर मुझे लगता है ये जो फेवर में जाएगा amazon के फेवर में जा सकती है, क्योंकि भैया पहले जो प्रपोजल दिया था वो amazon ने ही दिया था, ठीक है, उन्हीं के साथ कॉन्ट्रैक्ट साइन हुआ है। अब reliance पता नहीं कहाँ से बीच में टपक पड़ा। अब बात करते हैं शेयर होल्डर के नज़रिए से, ठीक है, कि भैया ये किसी के फेवर फेवर में भी जाए, हमें तो हमारा FUTURE RETAIL अगर स्टॉक ऊपर जाता तभी पैसा बनेगा, है ना, बहुत सिंपल सी बात है। तो हमें अब क्या करना स्टॉक में, हम वो देख लेते हैं, इनको छोड़ो, इनको लड़ने दो, इनको जो जितना लड़ना लड़ने दो, इनके पास तो काफ़ी पैसा है, ये कभी ना कभी इस, इस बिजनेस से ही पैसा कमा के निकल जाएंगे। लेकिन हमारे पास क्या बचेगा, हमारे पास कुछ नहीं बचने वाला अगर हम सावधान पूर्वक चार्ट को देख के STOPLOSS मेंटेन नहीं करेंगे। तो मैं चार्ट के माध्यम से शेयर करता हूँ उसका STOPLOSS, ठीक है, जो स्ट्रिक्टली हर किसी रिटेल को लगाना चाहिए अगर उसने हाल फिलहाल के दिनों में मतलब लास्ट एक साल के अंदर स्टॉक को बाय किया है। तो देखिए दोस्तों, एक साल के अंदर स्टॉक एक टाइट रेंज में ट्रेड कर रहा है, अच्छी न्यूज़ आती है स्टॉक ऊपर चले जाता है, बेकार न्यूज़ आती है स्टॉक नीचे गिर जाता है। तो एक टाइट रेंज में ट्रेड कर रहा है। तो मैंने यहाँ पर दो दो लाइनें प्लॉट कर रखी है चार्ट के माध्यम से ही। ये निकल के आता है, एक आता है छियासठ रुपये और एक आता है साठ रुपये। तो भाई ये छियासठ और साठ रुपये आपका ना एक क्रूशियल सपोर्ट है। अगर ये दोनों सपोर्ट ब्रेक हो जाते हैं तो डेफिनेटली आपको इसमें अपना जो पोजीशन है वो हल्की करनी पड़ेगी एक बार, ठीक है। साठ रुपये के नीचे अगर गलती से स्टॉक चले जाता है, स्लिप कर जाता है किसी तरीके से, ठीक है, जहाँ तक मेरी नॉलेज कहती है स्टॉक शायद वहाँ स्लिप नहीं करेगा, क्योंकि जिस हिसाब से पैटर्न बन रहा है, जिस हिसाब से बाइंग आ रही है, ठीक है, मुझे नहीं लगता कि साठ रुपये तोड़ने वाला, लेकिन अगर तोड़ देता है तो आपको आपको डेफिनेटली अपनी पोजीशन से एग्जिट करना पड़ेगा एक पल के लिए, क्योंकि फिर ये स्टॉक काफ़ी नीचे आ सकता है, काफ़ी नीचे आ सकता है, ठीक है भाई। तो भाई मेरे जो इसमें STOPLOSS निकल के आते हैं आपको बता देता हूँ दोबारा से, छियासठ रुपये फर्स्ट STOPLOSS रहेगा और मुझे लगता है छियासठ रुपये एक बाय जोन भी बनता है, ठीक है, और साठ रुपये आपका मेन STOPLOSS रहेगा। तो अगर आपको उसको बाय करना है तो छियासठ और सड़सठ रुपये के आसपास बाय बन सकता है स्टॉक, और साठ रुपये का STOPLOSS रहेगा, छोटा सा छः रुपये का STOPLOSS रहेगा, मात्र छः रुपये का, ठीक है। और TARGET आप वेट कर सकते हो 95, और अगर ये 95 के ऊपर सपोर्ट के ऊपर क्लोज कर देता है, ठीक है, तो हमारे TARGET एक सौ पाँच रुपये के भी निकल के आते हैं। लेकिन साठ रुपये के नीचे का स्टॉक जाएगा तो भाई डेफिनेटली स्टॉक से एग्जिट कर लेना एक पल के लिए, फिर स्टॉक की कहानी बहुत बदल जाएगी और स्टॉक काफ़ी नीचे गिर सकता है फिर, ठीक है। मेरे हिसाब से यही आपका एक क्रूशियल सपोर्ट है। इसी एरिया के आसपास एक अच्छी बाइंग देखी गई है और ये बाइंग जो देखी गई है एक अच्छे खासे मतलब बोल सकते हो हैवी बाइक बाइंग देखी गई है। और मेरे हिसाब से बाइंग की छोटे रिटेल ने तो करी है, साथ में किसी बड़े प्ले ने भी करी, लाइक ऑपरेटर बोल सकते हो एफ I I बोल सकती हो, तो उन दोनों की इसमें बाइंग है। और मुझे नहीं लगता कि ये स्टॉक साठ रुपये के नीचे जाने वाला है। अगर चले जाता है तो भाई अपना STOPLOSS लगा लेना, यही आपके लिए अच्छा होगा और एक रिटेल के लिए अच्छा होगा। तो ये थी भाई मेरे हिसाब से आ, FUTURE RETAIL की लेटेस्ट न्यूज़ और फ्यूचर, FUTURE RETAIL, और ये थी future retail share price today. और आपको क्या करना चाहिए FUTURE RETAIL में मैंने आपको बतला दिया भाई, साठ रुपये के नीचे जाए तो स्ट्रिक्टली STOPLOSS है, साठ रुपये के नीचे जाए तो एग्जिट मार देना, स्टॉक काफ़ी नीचे आ सकता है। और छियासठ रुपये सत्तर रुपये के आसपास बाय बन सकता है, TARGET रहेंगे 95 के, ठीक है। और न्यूज़ आपको पता ही है, amazon reliance के बीच में मतभेद चल रहा है, कोर्ट अभी तक केस कोर्ट में है, वो कब रिजॉल्व होगा इसकी अभी डेट फिक्स नहीं है। जहाँ तक मुझे लगता है ये आ, फेवर जाना चाहिए amazon के फेवर में। ये जो मेरे हिसाब से जो डील, मेरे हिसाब से ये जो केस होगा ये डेफिनेटली amazon के फेवर में ही जाना चाहिए। बाकी देखते हैं आगे क्या होता है। चलो बाय बाय।